कुछ चुट्टे दे सकते हो ओ माई गॉड तुमने मुझे चुआ तुम्हें पता भी है मुझे इसे दोना पड़ेगा जानते हो कितना खर्चा होता है तुम्हें कैसे पता होगा तुम तो बे घर हो फिक है बहुत हुआ जरा सुनिये उसकी बात पर ध्यान मत दो काश मेरे पास और होते हैं मुझे हपते भर में भी इतने पैसे नहीं मिलते अब तो मैं लंच और डिनर भी खा सकता हूँ भगवान तुम्हारा भला करे गॉड ब्लेस यो क्या लखिये कि मेरी डॉक्टर के साथ अपॉइंट है और और कुछ पैसे कम पड़ रहे हैं तो डॉक्टर की अपॉइंट ये सही है जैसे कि मुझे यकीन होगा मेरी डॉक्टर की अपॉइंट में सो जाएगी क्या करूँ यह लिज़े मैम उम्मीद है इतने पैसों में आपका आना जाना हो जाएगा आप नहीं जानते कि ये कितना हमाईने रखता है उम्मीद है आपकी अपॉइन्मेंट सही हो शुक्रिया आप एक फरिष्टे हो मौम इतनी देर क्यों हो रही है मुझे अच्छा नहीं लग रहा है एक सेकिन रुखो बेटा बस देख रही हूँ कितना टोटिल बताया आपने 9.84 क्या आपके पास इसे छोटी बॉटल है इसकी चलो भी आगे लाइन बढ़ेगी या नहीं मैम आप पे नहीं कर सकती तो हट जाईए ताकि मैं दूसरों की मदद कर सकूँ मैं समझ सकती हूँ पर मेरे बेटे को यह दवाई चाहिए क्योंकि वो बहुत बिमार है सुनिये क्या आप मुझे बस पांच डॉलर उदार दे सकती है बिल्कुल भी नहीं ठीक है सुनो मुझे इसके पैसे देने है या नहीं वरना मैं जा रही हूँ जी दीजिए छुट्टे रख लो प्लीज माफ कर देना बेटा पर अभी मैं तुम्हारी दवा नहीं ले सकती ठीक है पर मैं ठीक कैसे हो सकता हूँ तुम ठीक हो जाओगे ये लो इससे मदद होगी आप सच कह रहे हैं मतलब हाँ इससे मदद होगी लेकिन आप इससे अपना खाना ले सकते हैं ये कोई प्राबलेम नहीं है मेरे बाद जरूर से जादा है प्लीज ले लो इसे शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया मुझे खुशी होगी उम्मिद है जल्दी ठीक हो जाओगे तैंक्यू कहो बेटा ये रहे जुट्टे शुक्रिया आपका दिन शुब हो हाँ शुक्रिया ठीक है ओके है है लगता है तुम्हें अच्छा खाना मिलने वाला है नहीं हैंक तुमने पहले ही बहुत कुछ किया है ये लो ये तुहारा है लेकिन तुम भी तो भूख parties होगे कोई बात नहीं मुझे खाना मिल जाएगा हमेशा मिलता है ही है समझ भी नहीं आ रहा है आप कह रहे थे आपको पैसे चाहिए थे खाने के लिए लेकिन आप तो दूसरों को खिला रहे हैं माफ करना तुम घुसा तो नहीं हुए बिल्कुल नहीं मुझे तो बस जाना था आपने ऐसे क्यों किया शायद मेरे पास जादा नहूँ लेकिन हमेशा किसी और के पास मुझसे कम होता है मैंने हमेशा विश्वास किया है कि दुनिया में तुम जो दया दिखाते हो वो लोड़कर तुम्हारे पास आती है ओ अच्छी बात है मुझे जान के अच्छा लगा वैसे मेरा नाम क्रिस है ओ मैं हैंक हो शायद तुम मुझसे हाथ ना मिलाओ हाँ कोई बात नहीं ओ मिलकर अच्छा लगा मुझे भी काश मेरे पास और पैसे होते देने के लिए जिससे आप और खाना खरी सकते मेरे चिंता मत करो मैं ठीक हूँ मुझे खुश है कि तुम्हारे 15 डॉलर ने कितनों की मदद करती है हैंक मुझे थुड़ा खाना मिल गया एक भले आदमी ने ड्राइव थुरू में मेरे लिए दो बगो और दर किये तो मैंने सोचा एक तुम मैं देती हूँ क्योंकि तुम हमेशा मेरे मादद करते हो शुक्रिया वेंडी देखा क्रिस कहा थाना मेरा काम हो जाएगा वो हमेशा हो जाता है यह बहुत अच्छा है तुम्हे एक चाहिए जी नहीं पूछने एक लिए शुक्रिया लेके न मुझे अब कहीं जाना होगा तो अधोनों से मिलकर अच्छा लगा मैं बाद में मिलता हूँ उपसे तुम से मिलकर अच्छा लगा गरेश उमीद है यह बढ़िया होगा थैंक्यू वेंडी तो हम खाना खाएं बेटा माफ करना माम मैं बस उस बेखर आदमी के बार में सोच रहा था वैसे अच्छा इंसान था आप यकीन नहीं करोगी मैंने उसे खाने के लिए पंदरा डॉलर दिये थे उसके पास सिवाए कुछ सिक्कों के कुछ भी नहीं था उसके कपड़े मेले भी था है शायद वो कई दिनों से नाया भी नहीं होगा पता है उसने क्या किया मेरे दिये पैसे उसने दूसर पर खर्च की और उसके पास कुछ भी नहीं बचा था मैं चौक गया मतलब ऐसा कौन कर सकता है मॉम अब ठीक तो हो ना हाँ तुमने अभी चुका उसे कुछ यादे ताजा हो गई आपने जिसकी मदद की उसने भी ऐसा किया नहीं किसीने मेरी मदद की एक बेगर शक्स ने आपकी मदद की ये बात कुछ हजम नहीं हुई मैंने तुम्हें ये सब कभी नहीं बताया लेकिन जब तुम बहुत छोटे थे तब एक वक्त ऐसा भी आया था जब हम बेगर हो गए थे देखो बरीबार शुरू करना मेरा हमेशा से खुआप था लेकिन तुम्हारे पापा उन्हें बच्चे नहीं चाहिए थे तो जब उन्हें पता चला तुम मेरे पेज में हो उन्होंने तुम्हें गोद देने का सोचा मैं ना मानी तो वो छोड़ कर चले गए ये कम था कि जब तुम पैदा हुए तो मुझे काम पर लोटने के लिए वक्त था लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे आने तक रुक नहीं सकते और उन्होंने मुझे निकाल दिया इसके साथ ही मेरे बिल बाकी रह गए मेरा कोई इंकम सोर्स ही नहीं रहा तो मेरे पास कार में सोने क्या लवा कोई रास्ता नहीं बचा मुझे याद है एक दिन हालात इतने बत्तर हुए मुझे पता ही नहीं था तो वक्त का खाना कहां से लाओ लेकिन तब एक नेक शक्स ने मेरे मदद की और मुझे तब तक मदद करता रहा जब तक मैं दुबारा काबिल नहीं बन तो देखा तुम्हारे जनम के कुछ महिनों बाद हम भी बेगर हो गए क्यों मॉम आज तक आपने ये बात मुझे से चुपाई की हूँ वैसे ये बहुत पुरानी बात है शुक्र है हमारे हालाद ज्यादा दिन वैसे नहीं रहे लेकिन उन लोगों के बारे में सोचकर बुरा लगता है जो अभी बेव वही है खासकर ये जानकर के बहाँ बहुत अच्छे लोग भी है ये क्या करें तुम? बस बच्चा हुआ खाना फेक रहा हूँ क्योंकि आप कोई खाएगा नहीं आपको और चाहिए क्या? नहीं मेरे पास एक आइडिया है हैंक तुम्हारे पास एक डॉलर तो होगा है ना मुझे पारी चाहिए था अरे यार मेरे पास एक डॉलर था लेकिन मैंने उस बच्चे को दे दिया जिससे उसके जरुरत थी माफ करना कोई बात नहीं ख्रिस तुम यहां क्या कर रहे हो? मैंने कहाता ना फिर मिलेंगे और इस बार में तैयारी के साथ आया हूँ उमीदे इससे मदद हो जाए ना ही, तुम्हें इस सब करने के जरूरत नहीं देखो वो क्या लेकर आया है मुझे यही तो चाहिए था बहुत बहुत शुक्रिया है मुझे खुश हुई दर असल हैंक मैंने तुम्हारे बारे में किसी को बताया था मेरी मॉम को आनम से यह नहीं हो सकता तुम्हारे नाम हैंक है है ना तुम नहीं समझो के तुमने मेरे लिए क्या किया मैं जिन्दकी के सबसे कमजोर पड़ाओ पर थी और तुमने मुझे उबारने में मदद की वाउ ये सुनकर मुझे खुशी हुई मुझे हमेशा अच्छा लगता है मैं जिन लोगों की मदद करता हू वो अरसे बाद मिलते है और अच्छे से जीने लगते है सच कहूं तुम मैं तुम मैं डूनने के लिए यहां कई बार आई हूँ लेकिन अभी पता चला कि तुम इसी सड़क के किनारे हो सोचा ही नहीं था कि तुम यहीं होगे वैसे मेरा नसीब इतना अच्छा नहीं था और अब मेरी उम्र भी नहीं रही है शायद मेरे लिए बहुत देर हो गई है यहां थोड़ा एक्षा खाना होगा क्या देखो तैंक ओ हाँ है ना रुको ज़रा तुमारा नसीब कुछ और होता अगर तुम तुमारे पास का सब कुछ किसी और को नहीं देते सच कहा लेकिन मैं मैंनेज कर लेता हूँ तुम जैसे अच्छे लोगों की बदॉलत वैसे तुम हमारे घर पर रहने क्यों नहीं आते मेरे घर पर बहुत सारे एक्स्ट्रा बेडरूम्स है आई आफर के लिए शुक्रिया लेकिन तुम पहले ही बहुत जाधा कर चुकी हो मैं बोज नहीं बनना चाहता तुम कभी बोज नहीं बनोगे मैं सीरियस हो और इसी बहाने आखिरकार तुम्हारा कर्श चुकाने का मौका भी मिल जाएगा मुझे मौम बिल्कुल सही कह रही है आप हमारे साथ चलिए हैंक मतलब आप शायद हम पर ऐसान करेंगे आपके क्योंकि किसी बुद्धिमान ने सही कहा था कि अगर तुम इस दुनिया में दया करते हो तो वो लौट कर तुम्हारे पास जरूर आएगी जब उसे सही तरीके से करते हो बहुत अच्छे चलो आप ठांड में ठिचून ना मरें आओ चलते हैं करते हैं करते हैं